हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे channel competition classes with AK पर। आज के वीडियो में हम सामान्य विज्ञान के टॉप 80 एमसीक्यू को करेंगे। इस 80 एमसीक्यू को हमने दो भागों में विभाजित किया, यानी दो वीडियो में करेंगे, 40 इस वीडियो में, 40 अगले वीडियो में। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, ये हमारे 80 प्रश्न जो भी होंगे ये भौतिक विज्ञान से रिलेटेड होंगे, जो जनरल फिजिक्स है उससे रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। तो चलिए पहला प्रश्न शुरू करते हैं, ताप का एसआई मात्रक। जो एसआई ताप का मात्रक वैसे तो degree centigrade, degree kelvin, degree Fahrenheit, Reumer, चार पैमाने हैं, लेकिन एसआई में मात्रक जो है इसका, एसआई में मात्रक केल्विन है, तो ये विकल्प सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस किस समूह की सभी राशियां सदिश राशियां, इनमें से ए बी सी डी दे रखा है, इनमें से कौन सी सदिश राशियां हैं? सदिश माने जिसमें परिमाण और दिशा दोनों हो। तो किस समूह की सभी राशियां सदिश हैं? संवेग सदिश है, ये समत्वरण सदिश है, बल सदिश है, विस्थापन सदिश, भार सदिश, विद्युत धारा भी सदिश, सब सदिश हैं। डी विकल्प सही हो जाएगा, डी वाला विकल्प सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस समूह की राशियां अदिश हैं? समय, चाल, ताप, दाब, ऊर्जा, आयतन, घनत्व, कार्य सब अदिश हैं, तो डी विकल्प इसमें सही हो जाएगा। एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है, ये दस की घात पंद्रह, ये दस की घात पंद्रह, दस की घात बारह, दस की घात नौ है, ये घात लगी हुई है, तो ये इसमें पूछ रहा है एक प्रकाश वर्ष बराबर किसके होता है? तो एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है नौ दशमलव चार छः गुणा दस की घात बारह किलोमीटर या दस की घात पंद्रह मीटर। तो ये भी सही है और ये भी सही है, ये दोनों सही हैं, क्योंकि किलोमीटर को जब हम मीटर में बदलेंगे तो वो एक हज़ार ज़्यादा हो जाएगा, यानी घात जो है बारह से प्लस तीन होकर के पंद्रह हो जाएगी। तो ये दस की घात पंद्रह है, पंद्रह और दस की घात बारह, अगर किलोमीटर है तो बारह और मीटर है तो पंद्रह, नाइन पॉइंट सिक्स फोर सिक्स तो मल्टीप्लिकेशन में रहेगा, तो डी विकल्प सही हो जाएगा। जड़त्व का गुण, जड़त्व क्या होता है कि कोई भी जड़त्व का नियम दिया था कि कोई भी वस्तु जब तक कोई उस पर बाह्य बल ना लगाया जाए तो वो विराम अवस्था में है तो विराम अवस्था में ही रहेगी, और अगर वो एक समान गति से चल रही है तो वो एक समान गति से चलती रहेगी। तो जड़त्व का गुण प्रत्येक वस्तु में होता है, ए विकल्प सही हो जाएगा। जब तक उस पर बल नहीं लगेगा कोई भी वस्तु बिना बल से नहीं चलेगी, इसका मतलब हर वस्तु में जड़त्व है। कार्य का एसआई मात्रक, कार्य का एसआई मात्रक जूल होता है, ए विकल्प सही हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? यानी ये उपकरण दे रखे हैं और ऊर्जा का रूपांतरण दे रखा है। तो माइक्रोफोन जो होता है वो क्या करता है? ध्वनि ऊर्जा का वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करता है, ये सही है। लाउड स्पीकर वैद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में, ये भी सही है। डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, ये भी सही है। मतलब ये लास्ट वाला गलत हो जाएगा, ध्वनि ऊर्जा का यांत्रिक ऊर्जा में। सितार ये उल्टा कर दिया, ये यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है तो ये उल्टा हो गया, तो यही गलत है, तो डी विकल्प सही हो जाएगा इसका। एक अश्वशक्ति या एक हॉर्स पावर कितने बराबर होता है? ये 746 वाट के बराबर होता है, तो बी विकल्प सही हो जाएगा। न्यूटन के किस नियम, किस गति विषयक नियम से बल का व्यंजक प्राप्त होता है? बल का व्यंजक क्या होता है? एफ बराबर एम ए, एफ बराबर एम ए, एम माने द्रव्यमान, ए का मतलब त्वरण। तो ये कौन सा नियम है? ये न्यूटन का द्वितीय नियम है, बी विकल्प सही हो जाएगा। पृथ्वी की सतह से ऊपर जाने पर दाब पर क्या प्रभाव पड़ेगा? जब हम पृथ्वी की सतह से ऊपर जितना जाते जाएंगे तो दाब घटता जाएगा। प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है, क्यों? क्योंकि प्रेशर कुकर के अंदर जब दाब बढ़, दाब प्रेशर जो होता है वो ज़्यादा होता है, जिससे प्रेशर बढ़ने से पानी का क्वथनांक जो है बढ़ जाता है। इसका मतलब वो 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर ना उबल के 100 से कुछ ऊपर जा कर के उबलता है। तो ये पहला विकल्प सही हो जाएगा, और जब देर से उबलेगा तो इसलिए उसमें जल्दी खाना पक जाएगा। पृथ्वी का तल का पलायन वेग, पलायन वेग का मतलब ये होता है कि अगर किसी वस्तु को हम उस स्पीड से, उस गति से उसे ऊपर की दिशा में फेंकें तो वो पृथ्वी से पिंड पलायन कर जाएगा, वो वस्तु पृथ्वी के सीमा के यानी गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र से वो बाहर चली जाएगी, पुनः पृथ्वी पर वापस नहीं आएगी, तो उसे हम पलायन वेग कहते हैं। और ये होता है 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड, यानी 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड की स्पीड से अगर हम पृथ्वी से ऊपर की ओर कोई भी वस्तु फेंकेंगे अंतरिक्ष की तरफ तो वो वापस पृथ्वी पर लौटकर नहीं आएगी। पानी की बूंदों के गोल होने का कारण, पानी की बूंदें जो होती हैं वो गोल होती हैं पृष्ठ तनाव के कारण, जो सरफेस टेंशन होता है उसके कारण होती हैं। बी विकल्प सही हो जाएगा। झूला झूलती हुई कोई लड़की है, बगल में कोई दूसरी लड़की आकर बैठ जाए तो आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? आवर्तकाल पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि आवर्तकाल जो है उस सेंटर से उस लड़की की दूरी यानी झूले की लंबाई पर निर्भर करेगी, झूले की लंबाई पर निर्भर करती है, ना कि उसके वजन पर, तो अपरिवर्तित रहेगा। सी विकल्प सही हो जाएगा। गर्मियों में लोलक की लंबाई बढ़ जाती है, और जब लंबाई बढ़ जाएगी, क्योंकि लंबाई का जो आवर्तकाल होता है वो लंबाई का समानुपाती होता है, तो जब लंबाई बढ़ेगी तो आवर्तकाल भी बढ़ेगा। ए विकल्प सही हो जाएगा। ध्वनि तरंग है, ध्वनि अनुदैर्घ्य तरंगें भी होती हैं और विद्युत चुंबकीय सॉरी ध्वनि तरंगें अनुदैर्घ्य तरंगें होती हैं। ए विकल्प सही हो जाएगा।
अगला है, अनुप्रस्थ तरंगें किस माध्यम में उत्पन्न की जा सकती हैं? जो अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं वो सिर्फ ठोस में ही उत्पन्न की जा सकती हैं, बी विकल्प सही हो जाएगा। अनुदैर्घ्य तरंगें किस माध्यम में उत्पन्न की जा सकती हैं? अनुदैर्घ्य तरंगें जो हैं वो तीनों में हो सकती हैं, ठोस, द्रव, गैस, तो डी विकल्प सही हो जाएगा। आवृत्ति का मात्रक जो होता है, आवृत्ति जो होती है उसका मात्रक होता है हर्ट्ज, हर्ट्ज होता है आवृत्ति का मात्रक, ए विकल्प सही हो जाएगा। ध्वनि तरंग का सबसे अधिक वेग, ध्वनि जो है, ध्वनि या ध्वनि का तरंग का वेग कह लो या ध्वनि का वेग कह लो, सबसे अधिक किसमें होगा? ठोस में होगा, फिर उससे कम द्रव में, फिर उससे कम गैस में, और निर्वात में बिल्कुल नहीं होगी। ध्वनि की गति निर्वात में ध्वनि नहीं चलती है, तो ए विकल्प इसका सही हो जाएगा। पराश्रव्य तरंगें वह हैं जिनकी आवृत्ति, पराश्रव्य जो होती हैं उनकी आवृत्ति इतनी ज़्यादा होती है कि वो हमें ज़्यादा के कारण सुनाई नहीं देती, यानी बीस हज़ार से अधिक आवृत्ति वाली जो हैं, हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति वाली होंगी वो पराश्रव्य, और बीस हज़ार से बीस हज़ार, बीस से बीस हज़ार वाली ये होती हैं श्रव्य, इनको हम सुन सकते हैं। इनको कुछ जानवर जैसे शेर, कुत्ता, बिल्ली, इस तरह से कुछ जंतु होते हैं जो इस, इस चीज़ को सुन सकते हैं, लेकिन मनुष्य जो है बीस से बीस हज़ार हर्ट्ज के बीच की ध्वनि को सुन सकता है, और बीस हर्ट्ज से बीस हर्ट्ज से कम है तब भी वो नहीं सुन पाएगा। इनको अश्रव्य कहते हैं, जिस सुन नहीं सकता, और ये इतनी इतनी ज़्यादा आवृत्ति है इसलिए नहीं सुन सकता। तो मनुष्य केवल बीस से बीस हज़ार हर्ट्ज की आवृत्ति के बीच की ध्वनि को सुन सकता है। तो कुल मिलाकर के प्रश्न का विकल्प हो जाएगा सी। शुष्क वायु में ध्वनि की चाल है, शुष्क वायु में ध्वनि की चाल जो होती है तीन सौ बत्तीस मीटर प्रति सेकंड होती है, सी विकल्प सही हो जाएगा। स्त्रियों की ध्वनि पतली होती है क्योंकि उनका तारत्व अधिक होता है, ए विकल्प सही हो जाएगा। स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता और परावर्तक के बीच की दूरी, जो इको आती है, इको प्रतिध्वनि आती है, तो उसके लिए दूरी कितनी मिनिमम चाहिए, इसलिए जो लाउड स्पीकर लगाया जाता है या कहीं पे कोई माइक वगैरह लाउड स्पीकर से प्रोग्राम होता है तो वो उस तरह से इको उत्पन्न करने के लिए उस दूरी को मेंटेन करते हैं, तो ये सत्रह मीटर की दूरी होती है, बी विकल्प सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस विद्युत चुम्बकीय तरंग की भेदन क्षमता सर्वाधिक है? निम्नलिखित में से किस विद्युत चुम्बकीय तरंग की भेदन क्षमता सबसे ज़्यादा, इनमें से जो दे रखे हैं इनमें से गामा किरणों की सबसे अधिक हो जाएगी। अगला है, किस तापमान पर सेंटीग्रेड और फारेनहाइट तापमापियों के मान जो समान होते हैं? सेंटीग्रेड और फारेनहाइट जो होता है सी बटे पाँच बराबर होता है एफ माइनस बत्तीस बटे नौ, ये फार्मूला होता है, ये इनमें संबंध होता है। लेकिन यहाँ पे सी और एफ का मान बराबर कब होगा? जब माइनस चालीस जो होता है वो बराबर होगा, तो माइनस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड माइनस चालीस डिग्री फारेनहाइट, ये दोनों पे माइनस चालीस बराबर होता है, तो बी विकल्प सही हो जाएगा।
ऊष्मा का एसआई मात्रक, ऊष्मा का एसआई मात्रक भी जूल होता है, सी विकल्प सही हो जाएगा। मानव शरीर का तापमान, अब देखिए मानव शरीर का तापमान अट्ठानवे दशमलव छः डिग्री, कहीं पे अट्ठानवे दशमलव चार डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, और ये छत्तीस दशमलव नौ यानी सैंतीस लगभग ये भी आता है, तो ये भी हो जा रहा है और ये भी हो जा रहा है, क्योंकि ये दोनों हो जा रहा है तो ये डी विकल्प सही हो जाएगा। ये सेंटीग्रेड में मान है और ये डिग्री फ़ारेनहाइट में मान है, तो ए और बी दोनों हो जाएंगे। किस ताप पर पानी का आयतन न्यूनतम और घनत्व अधिकतम होता है? ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, चार डिग्री सेंटीग्रेड पर। ये विकल्प सही हो जाएगा। निम्न में से किस पदार्थ की विशिष्ट ऊष्मा सबसे अधिक है? विशिष्ट ऊष्मा जल की सबसे अधिक होती है और वो होती है एक। बाकी जितनी भी दुनिया के पदार्थ हैं सबकी विशिष्ट ऊष्मा एक से कम होती है, तो सी विकल्प सही हो जाएगा, तीस का हो जाएगा सी। अगला, न्यूनतम संभव ताप है, न्यूनतम संभव ताप है, इसको बोलते हैं परम शून्य ताप या जीरो एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर। ये होता है हमारा माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस, बी विकल्प से हो जाएगा। यानी दो सौ तिहत्तर से माइनस में डिग्री सेल्सियस पैमाने पर माइनस दो सौ तिहत्तर से नीचे और माइनस में टेम्परेचर नहीं जा सकता। इसको या कह लें हम जीरो केल्विन, जीरो केल्विन जो होता है या माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड जो होता है वो परम शून्य ताप कहलाता है, तो बी विकल्प सही हो जाएगा। ठोस में ऊष्मा का संचरण मुख्यतः, ये हो गया, ऊष्मा का संचरण मुख्यतः किस विधि से होता है? ठोस में जो संचरण होता है वो चालन से होता है, बत्तीस का हो जाएगा सी। संवहन द्वारा ये द्रव में होता है, द्रव में होगा संवहन द्वारा। विकिरण जो हमें सूर्य से ऊष्मा प्राप्त होती है वो विकिरण से होती है, इसके लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। उबलते जल की अपेक्षा भाप से जलने में अधिक कष्ट होता है, क्योंकि जल की अपेक्षा भाप की गुप्त ऊष्मा अधिक होती है। भाप की गुप्त ऊष्मा बहुत ज़्यादा होती है। बी विकल्प सही, पाँच सौ चालीस। सूर्य से पृथ्वी पर ऊष्मा की संचरण किस विधि के द्वारा होता है? अभी बताया था ये चौंतीस का हो जाएगा सी, विकिरण के द्वारा होता है। प्रकाश क्या है? प्रकाश अनुप्रस्थ तरंगें और विद्युत चुंबकीय तरंगें दोनों हैं, तो ए और सी दोनों यानी डी वाला विकल्प सही हो जाएगा। किस माध्यम में प्रकाश की चाल सर्वाधिक होती है? वो माध्यम है जिस माध्यम में प्रकाश की चाल सर्वाधिक होती है, ये है प्रकाश की चाल निर्वात में सबसे अधिक होगी। ए विकल्प सही हो जाएगा। ध्वनि नहीं चलती निर्वात में, लेकिन प्रकाश निर्वात में सबसे तेज गति से चलता है। निर्वात में अब कोई स्पीड पूछ लिया कि निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होगी, तो निर्वात में प्रकाश की चाल होती है तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड। सी विकल्प सही हो जाएगा।
किस रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है? वो कौन सा है? बैंगनी। जो हमारा विबग्योर है, इंद्रधनुष होता है, जो सबसे बा जे ये है जो हमारा V I V G Y O R, इनमें से ये दे नहीं रखा। अगर ये होता तो ये वायलेट जो होता है, वायलेट जो कलर है, ये बैंगनी कलर है, इसका सबसे प्रकीर्णन अधिक होता है और रेड का सबसे कम होता है, तो इसका हो जाएगा डी। अगर कम पूछ लेता तो रेड हो जाता है। किस रंग के प्रकाश का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है? अपवर्तनांक पूछ लिया तो ये सबसे ज़्यादा अपवर्तनांक भी बैंगनी कलर का होगा और सबसे कम रेड का। आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? तो आकाश का रंग जो नीला दिखाई देता है वो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण ही दिखाई देता है। बी विकल्प सही हो जाएगा।